Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will provide you detail helpful study tips for GPAT 2021 examination. So upcoming जो GPAT का 2021 का जो examination होगा उसके रिलेटेड हम कुछ इम्पोर्टेंट HELPFUL STUDY TIPS जो है वो आपको बताएंगे। तो इसके अकॉर्डिंग टू आप जब टिप्स को फॉलो करके प्रॉपर प्रिपरेशंस करेंगे तो क्वालिफाई होना काफ़ी इजी हो जाता है। तो ज़रूर से डाउनलोड करिए PHARMAROCKS का ऐप कि जो अब अवेलेबल है Android एप्लीकेशन के तौर पे as well as Apple iPhone app store पे भी आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। सो लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। So access the study material, test series and the video lecture. So tips number first for you, that is कि only basic knowledge of pharmacy will make it easier to crack the GPAT. So cover basic of each and every topic. तो मेनली इम्पोर्टेंट ये है कि जो GPAT का जो सिलेबस है वो स्पेशली वही है कि सेमेस्टर वन से लेकर सेमेस्टर एट तक के आपके जो टॉपिक्स हैं वो कवर होते हैं। तो जब सभी टॉपिक्स का आपके पास प्रॉपर ये बेसिक नॉलेज है, स्पेशली द बेसिक नॉलेज है आपके पास, तो वो काफ़ी इजी हो जाता है एग्ज़ाम को क्रैक करना। Easier to crack the GPAT. So cover basic of each and every topic. क्या आप जब प्रिपरेशंस करते हैं तो आपके पास बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है। तो जितने भी आपके बेसिक टॉपिक है वो अच्छे से पढ़ लीजिए, उनके रिलेटेड जो आपके कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करने हैं वो जब आपके क्लियर होते हैं तो GPAT एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना काफ़ी इजी हो जाता है। तो फर्स्ट टिप से ही है हमारे कि basic knowledge and basic concept of pharmacy are the necessary to qualify the examination. के सबसे पहले जो भी स्टूडेंट का बेसिक क्लियर होता है वो आसानी से GPAT की एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हैं। तो crack the GPAT, your first tips is the basic knowledge. So cover basic of each and every topic. So this is your first tip to cover the basics. Tips number second is start the preparations with the main hard subjects like pharmacology, pharmaceutics and pharmacognosy. तो ये तीन मेन की सब्जेक्ट है कि जो हम यूजुअली कहते हैं कि कॉलोजी, कॉग्नोसी एंड स्यूटिक्स। तो ये तीन मेन सब्जेक्ट है और इसकी प्रिपरेशंस आपको सबसे पहले स्टार्ट कर लेनी चाहिए कि जब आप GPAT की तैयारी कर रहे हैं। तो कॉलोजी है, स्यूटिक्स है एंड कॉग्नोसी के मिलाकर ही एटलीस्ट जो है वो 50 से 60 क्वेश्चंस जो है वो एग्जाम में बन जाते हैं।
कि आप GPAT के हमारे जो लेक्चर्स है वो देखेंगे GPAT रिलेटेड कि GPAT 2020 का पेपर एनालिसिस, 2019 का पेपर एनालिसिस, तो आप देखोगे कि PHARMACEUTICS के रिलेटेड 28 जितने क्वेश्चंस जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। फिर PHARMACOGNOSY से 10 question, same like that pharmacology से भी अराउंड 28 या 25 जितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो एटलीस्ट 68 या 70 जितने क्वेश्चंस तो ये तीन मेजर सब्जेक्ट ही कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपके लिए यही स्ट्रेटजी रहेगा कि जो मेन एंड जो टॉप सब्जेक्ट है थोड़े, कि PHARMACEUTICS में ए टू जेड PHARMACEUTICS की जो सेमेस्टर वन से लेकर एक तक जितने भी स्यूटिक्स रिलेटेड सब्जेक्ट्स है, लाइक फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग है, फार्मास्यूटिकल माइक्रोबायोलॉजी भी उसके अंदर ही इंक्लूड होगा, बायोटेक्नोलॉजी की भी स्यूटिक्स के ही सब ब्रांच हम कह सकते हैं, as well as pharmaceutical engineering है, simple dispensing pharmacy and also about the physical pharmacy. तो ये सभी टॉपिक्स आपको अच्छे से कर लेने हैं। Then pharmacology and also the cognosy. Tips three है कि do not skip the minor subject and topic, they will help to you to qualify the GPAT exam. उसके अलावा जो माइनर टॉपिक्स है कि माइनर सब्जेक्ट्स जो हम कहते हैं कि ज्यूरिप्रूडेंस, की जो फॉरेंसिक PHARMACY आपका सब्जेक्ट है, फार्मास्यूटिकल ज्यूरिप्रूडेंस, तो उसको भी आपको स्किप नहीं करना है। उसमें से भी बहुत सारे पिन पॉइंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, एटलीस्ट तीन या चार क्वेश्चंस तो ऐसे हो जाए कि जो डायरेक्टली पूछे जाते हैं ये माइनर टॉपिक्स में से, और सभी सब्जेक्ट्स के ऐसे कुछ माइनर सब्जेक्ट और टॉपिक आप निकाले अलग-अलग सभी सेमेस्टर में से, तो at least ten to fifteen questions ये माइनर सब्जेक्ट्स में से ही आपके हो जाएगी कि लाइक ज्यूरिप्रूडेंस आपका सब्जेक्ट है, बायोकेमिस्ट्री है, माइक्रोबायोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी के जो कुछ माइनर टॉपिक्स वो खासकर कवर करते हैं। तो ये माइनर टॉपिक्स में से भी क्वेश्चंस निकलते हैं और काफ़ी इजी होते हैं कई बार कि जब आपने वो कॉन्सेप्ट भी पढ़े हो तो इजी रहता है आपके लिए। टिप्स नंबर थ्री है कि make a routine and do each subject every day, never do one subject whole day. कि ऐसा मत नहीं करिए कि आप एक ही सब्जेक्ट जो है वो पूरा दिन पढ़ते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए कि never do वन सब्जेक्ट होल डे, कि लाइक आप कॉलेज लेकर बैठते हैं तो एटलीस्ट पूरा दिन सिर्फ आप कॉलेज ही पढ़ते रहते हैं। उसके बजाय ऐसा करिए कि एक रूटीन बनाइए, टाइम टेबल बनाइए एंड उसके अकॉर्डिंग टू स्टडी करिए कि आप समझो कि एटलीस्ट ट्वेल्व आवर्स जितनी स्टडी करते हैं, एटलीस्ट ट्वेल्व आवर्स, तो थ्री इंटू फोर जितना कर लीजिए कि थ्री आवर्स इंटू फोर सब्जेक्ट, तो तीन तीन घंटे आप अलग अलग सब्जेक्ट्स पढ़िए कि पहले तीन घंटे आप स्यूटिक्स पढ़ रहे तो बाकी के तीन घंटे आप कॉलोजी लीजिए, फिर कॉग्नोसी करिए और फिर कुछ माइनर टॉपिक्स करिए, या फिर कुछ ऐसा समय भी निकाले कि जिसके अंदर आप प्रॉपर करें रिवीजन। तो ये तो मैंने एग्ज़ाम ले पर लिया बारह घंटे का कि अगर समझो कि आप फोर आवर्स भी स्टडी करते हैं, ओनली फोर आवर्स, तो एक घंटा आप स्यूटिक्स पढ़िए, एक घंटा आप कॉलोजी पढ़िए, एक घंटे के लिए आप कॉग्नोसी लीजिए और बाकी के एक घंटे के लिए आप दूसरे सब्जेक्ट्स ले सकते हैं, लाइक फार्मास्यूटिकल एनालिसिस से भी काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं तो वो भी आपको कवर करने चाहिए। तो इस तरह से आप जब मिक्सिंग करते हैं सब्जेक्ट की, मिक्सिंग करते हैं टॉपिक्स की, तो उससे आपको माइंड आपका अपग्रेडेड रहता है एंड प्रॉपर जो है वो आप कवर कर लेते हैं कि सिर्फ समझो कि एक ही सब्जेक्ट करते हैं तो एक ही सब्जेक्ट रिलेटेड आपको उस दिन नॉलेज रहेगा, बट तीन या चार अलग अलग सब्जेक्ट करते हैं तो सभी चारों सब्जेक्ट का आपको नॉलेज रहेगा कि एक ही दिन में आप चारों सब्जेक्ट जो है वो प्रॉपर शेड्यूल बनाकर करते हैं। At least one hour is equal to one subject करोगे तो भी इनफ है, और वो आपके डिपेंड है कि आपको टू आवर्स करना है तो भी इनफ है, बट फिर आपका ड्यूरेशन बढ़ाइए और जब आपको GPAT क्वालिफाई करना है तो प्रॉपर सीरियसली प्रिपरेशंस करनी पड़ती है एंड एटलीस्ट आप minimum five to six hour per day जितना आप निकाल सकते हो इतना निकालोगे तो अच्छे से आपकी तैयारी जो है वो हो जाएगी। तो एक रूटीन बनाना ज़रूरी है। तो ये वर्ड के ऊपर हम खास हाईलाइट करेंगे कि कई बार क्या होता है कि रूटीन नहीं होता आपका, उसके कारण आपकी प्रिपरेशंस अच्छी नहीं होती। तो रूटीन मतलब कि पर डे किसी भी कंडीशन में हो आप, फिर भी एटलीस्ट आप तीन या चार घंटे GPAT के लिए ज़रूर से स्पेंड करिए तो ही आपका एग्ज़ाम जो है वो क्लियर होगा। और do each subject every day, हर दिन सभी सब्जेक्ट के ऊपर आप जो है वो कंसंट्रेट करिए। एटलीस्ट वन आवर भी मिलता है आपको एक सब्जेक्ट के लिए, तो तीन या चार सब्जेक्ट आप करते हैं तो एटलीस्ट चार घंटे के तक आप अलग अलग सब्जेक्ट्स को साइमल्टेनियसली स्टडी करिए, जिससे आपको टॉपिक्स बोरिंग भी नहीं लगेंगे एज वेल एज आपका जो नॉलेज है वो अपग्रेड होता रहेगा for all the subjects. Never get anxious और scared by others preparations. ये एक काफ़ी फैक्टर अफेक्ट करता है आपकी स्टडी ऊपर कि कई बार हम देखते हैं कि आपके कोई फ्रेंड सर्कल में किसी स्टूडेंट के प्रिपरेशंस को देखकर कई बार आप जो है वो टेंशन में आ जाते हैं, या फिर आपको ऐसा डर लगता है कि दूसरों के प्रिपरेशंस के कंपेयर में आपकी प्रिपरेशंस काफ़ी वीक है। तो ऐसा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। सो नेवर गेट एंशियस और स्केयर बाय अदर्स प्रिपरेशन। दूसरे आप भी कुछ भी कर रहे हैं उससे आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, आपका जो टारगेट वही है कि आपको क्वालिफाई मार्क्स के रेंज पर जाना है। तो क्वालिफाई होने के लिए जो भी आपको करना है कि only focus on yourself and be confident. दूसरे से दूसरे स्टूडेंट्स के प्रिपरेशंस देखकर आपको जो है वो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो गोल है, आपका जो गोल है वो समझो कि आपने फिक्स रखा है कि आपको 160 प्लस मार्क्स जो है वो कवर करने हैं, तो आपका टारगेट यही होगा कि 40 क्वेश्चंस आपके सही हो, because 40 into four is equal to 160 marks आपके हो जाए। तो आपका यही टारगेट होगा कि 40 जितने क्वेश्चंस आपके सही होते हैं या फिर 50 सही होते हैं और उसमें से 10 जितने गलत होते हैं तो भी आपका स्कोर काफ़ी अच्छा होगा। तो मेन आपका जो गोल कि जो क्वालिफाइंग रेंज की जो सेफ स्कोर जो हम कहते हैं, सेफ स्कोर, कि हम यहाँ पे अभी कोई कैटेगरी वगैरह की बात नहीं कर रहे हैं, जस्ट एक सेफ स्कोर की बात कर रहे हैं कि जब आपको कोई अच्छी कॉलेज चाहिए, अच्छा रैंक चाहिए, तो उसके लिए जो सेफ स्कोर होता है वो है 150 प्लस। तो हम रखते हैं चलो 160 प्लस मार्क्स का टारगेट रखते हैं, तो आपको 500 में से 160 मार्क्स लाने हैं। 500 में से 160 to qualify the GPAT examination. या फिर अच्छे रैंक के लिए 160 के प्लस आप मार्क्स कवर करते हैं तो उस वक्त आप जो है वो क्या हो जाते हैं, सेफ। तो दूसरों के प्रिपरेशंस को देखकर डरने की ज़रूरत नहीं है। आप आपका खुद का एक गोल बनाइए, खुद का एक टारगेट बनाइए और उसको अचीव करने के लिए आप कॉन्फिडेंस से तैयारी करने के लिए लग जाइए।
Start to solve old GPAT papers, it helps you to increase your confidence level. ये स्ट्रेटजी इसलिए है कि ये टिप्स कि जिससे आपको पता चलेगा कि कौन से टाइप के क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं। You will know about the pattern, what type of questions ask in this type of examination. तो उससे ये टिप्स तो खास प्रायोरिटी में आपको रखनी चाहिए कि जो भी एग्ज़ाम की हम तैयारी करते हैं उसके ओल्ड पेपर सॉल्व करने की हमेशा आदत रखनी चाहिए कि जिससे हमें पता चले कि कौन से टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट टिप्स है कि डेली सॉल्व मिनिमम 50 MCQ। आप समझो कि टोटल 4 आवर्स के लिए स्टडी करते हैं तो 3 आवर्स जितना आप प्रिपरेशंस करिए एंड 1 आवर जो है वो आपका स्पेंड करिए MCQ सॉल्व करने के लिए। कि भले आप 3 घंटे अलग-अलग सब्जेक्ट्स के टॉपिक्स करते हैं, मिक्स टॉपिक्स करते हैं, बट 1 या 2 घंटे के लिए आप ज़रूर से मिनिमम 50 जितने क्वेश्चंस हर दिन सॉल्व करिए। तो उससे क्या फ़ायदा होगा कि आपको पता चलेगा कि कितने क्वेश्चंस जो है अलग-अलग इस टाइप के पूछे जाते हैं, प्लस आपका जो नॉलेज है वो अपग्रेड होगा एंड एक जो है important practice, one important thing is the practice, और आपको एक्सपीरियंस होगा इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने का, उनके लिए थिंकिंग कि जब हम कोई क्वेश्चन सॉल्व करते तो उसके लिए हम सोचते हैं, तो MCQ SOLUTION से आपका जो थिंकिंग पावर है वो इंक्रीज होगा, कि जिसको हम कहते हैं थिंकिंग पावर, कि जो सोचने की जो हमारी शक्ति होती है थिंकिंग पावर की, जब हम कोई MCQ देखते हैं और उसके नीचे जब कोई 4 ऑप्शन देखते हैं तो वो ऑप्शंस के रिलेटेड हम सोचने लगते हैं, थिंकिंग करते हैं, तो उससे प्रॉपर थिंकिंग जो है वो आपका इंक्रीज होता है और वो हेल्प करता है आपके माइंड को अपग्रेड करने में to set for this type of condition की इस टाइप के MCQ के से आप काफ़ी रूबरू हो जाएंगे। तो जब तैयारी आप करते हैं इस या फिर जब EXAMINATION देते हैं तो आपको कुछ ऐसा नया नहीं लगता, because आप डेली 50 क्वेश्चन सॉल्व करते थे और एग्ज़ाम के दिन आपको 125 सॉल्व करने हैं, तो उतनी आपको दिक्कत नहीं होगी, because आप रोज़ 50 40 50 40 50 क्वेश्चंस आप रोज़ जो है वो सॉल्व करते थे। लाइक that कि समझो कि आपको किसी रनिंग कंपटीशन में भाग लेना है तो आप समझो कि दिल्ली आप 2 या 3 किलोमीटर रनिंग करते थे और जब रनिंग कंपटीशन के दिन आपको 5 या 10 किलोमीटर रनिंग करना है तो भी आपको कुछ नया नहीं लगा होगा, because आप डेली 2 से 3 किलोमीटर के लिए रनिंग करते थे। बट समझो कि आपने आदत ही नहीं लगाई होगी रनिंग करने की और डायरेक्टली फिर आप एग्ज़ाम के दिन 10 किलोमीटर जितना रनिंग करते तो आपसे वो होगा ही नहीं, because आपने कभी प्रैक्टिस ही नहीं की थी।
तो ज़रूरी है प्रैक्टिस करना, और यही है MCQ की प्रैक्टिस की जितनी आप MCQ की भी साथ ही साथ प्रैक्टिस करते हैं तो उससे आपका फ़ायदा होता है एग्ज़ाम के दिन की, जो आपका थिंकिंग पावर भी इंक्रीज करता है एज वेल एज आपको प्रॉपर स्ट्रेटजी एक प्रोवाइड करता है of solving the MCQ. Next tip यह है कि be relax and do not get worry about the exam. Be fearless before the GPAT exam to get the success. सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि कभी भी कोई तरह का आपको डर नहीं रखना है। Do not get worry, do not get worry. किसी भी टाइप का कोई टेंशन वगैरह जो है वो आपको नहीं रखना है about the exam. Be fearless. Main जो है वो आपका टारगेट है, उसके रिलेटेड आपको जो है वो प्रिपरेशन ही करनी है और प्रैक्टिस करता रहना है। किसी भी टाइप का टेंशन नहीं लेना है, because कि मेन जो है वो टेंशन से आपकी जो प्रिपरेशन है उसके ऊपर अफेक्ट हो सकता है, और जिसके कारण जो हम स्टडी करते हैं, जो हम पढ़ते हैं, वो भी कई बार भूल जाते हैं। तो टेंशन या फियर में की हुई स्टडी जो है वो कई बार हम भूल जाते हैं कि जब उसकी ज़रूरियात होती है। तो जब आप प्रॉपर रिलैक्स होके आपके वो जो भी आप पढ़ रहे हैं वो स्टडी करते हैं तो वो आपको लंबे तक टाइम तक याद रहता है। तो यही टिप्स रहेगी कि रिलैक्स रहिए and do not get worry about the examination. So relax रह के आपकी प्रिपरेशन जो है वो अच्छे से करते रहिए। नेक्स्ट है never leave easy subjects like jurisprudence, dispensing, calculation etcetera, as there are very direct questions from this topic and if you have read them it will help you to score the marks. Dispensing pharmacy है, कैलकुलेशंस रिलेटेड क्वेश्चंस है, कुछ ज्यूरिप्रूडेंस के जो क्वेश्चंस आते हैं कि जो फॉरेंसिक PHARMA कहते हैं, तो डायरेक्ट क्वेश्चंस जो होते हैं इसमें से, तो ये क्वेश्चंस आपके लिए पिन पॉइंट बन जाते हैं और आपको स्कोरिंग करने में हेल्प करता है। फिर मेक द नोट्स, ये हम हमेशा से कहते आए हैं, इवन PHARMAROCKS की जो रूटीन लेक्चर्स होते हैं उसमें भी हम कहते हैं कि नोट्स खास बनाइए आप, because जब रिवीजन करना होगा तो अब हमारे जितने भी लेक्चर्स है वो आप उस दिन रिवीजन नहीं कर सकते, बट आपने वो ही लेक्चर में से एक समराइज नोट्स बनाए हैं तो वो आपको हेल्प करेंगे कि आप जितने भी हमारे लेक्चर्स, क्योंकि PHARMAROCKS के चैनल के ऊपर तो मोर देन 950 जितने वीडियो लेक्चर्स ऑलरेडी अवेलेबल है टिल डेट, प्लस बहुत सारा हमारा STUDY MATERIAL है, TEST SERIES भी है PHARMAROCKS की ऐप ऊपर, तो वो सभी को आप एक ही दिन में या फिर एग्ज़ाम के चार या पाँच दिन के आगे ये सभी को एक साथ रिवीजन नहीं कर सकते, बट उसी में से आपने एक समराइज हैंडी नोट्स बनाए होंगे कि जो पॉइंट्स में आपको ज़्यादा डिफ़िकल्टी थी या फिर आपको वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगी। इवन हम भी आपको सजेस्ट करते थे कि ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसके नीचे हाईलाइट करिए या फिर ये पिन पॉइंट है आपके लिए, तो उसके रिलेटेड आपने कोई नोट्स बनाई है तो वो हैंडी नोट्स कहे जाएंगे एंड रैपिड रिविजन्स के लिए आपके लिए बन जाएगा ये की फैक्टर। कि जो हम की फैक्टर्स कहते हैं तो नोट्स आपके लिए बन जाएंगे की फैक्टर्स, कि जो आपके हैंडी नोट्स होंगे for the rapid revision. Start the revised GPAT syllabus along with MCQ solution. Revision is a key point for you. Revision आपके लिए की पॉइंट है कि जब एटलीस्ट 10 या 15 दिन बचते हैं एग्ज़ाम के तो रिवीजन करना स्टार्ट कर दीजिए। जो भी आपने पढ़ा है उसके रिलेटेड रिवीजन करिए, MCQ सॉल्व करिए, तो उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। Make the list of topic covered and remaining topic so you can get the progress of study. कि कौन से टॉपिक आपने कवर कर लिए हैं एंड कौन से टॉपिक बाकी है, उसका आप लिस्ट बनाते जाओगे तो उससे आपको पता चलेगा कि व्हाट इज़ योर प्रोग्रेस, आपकी स्टडी की प्रोग्रेस क्या है, कितने टॉपिक्स आपके कवर है, कितने अभी बाकी है, तो उससे आपको प्रॉपर जो है वो स्ट्रेटजी मिलती है। Evaluate yourself side by side by giving mock test, pre GPAT test and the pharma quiz. साथों साथ जो TEST SERIES वगैरह होती है वो भी सॉल्व करिए कि जिससे आपका जो है वो प्रॉपर इवेल्यूशन होता जाएगा डे टू डे, जिससे आपका आपका परफॉर्मेंस कैसा है वो भी पता चलेगा, कौन से टॉपिक के अंदर आप वीक है वो भी आपको पता चलेगा। Every year there are 6 to 8 questions based on spectroscopy like mass, UV, IR, NMR. तो स्पेक्ट्रोस्कोपी को ज़रूर से तैयार करिए। Also the chromatography from analytical chemistry and analytical जो हमारा मेन कॉन्सेप्ट है फार्मास्यूटिकल एनालिसिस का, लाइक स्पेक्ट्रोस्कोपी है, क्रोमेटोग्राफी है, तो वो कभी भी स्किप नहीं करने चाहिए। उसमें से हर बार एटलीस्ट 6 से 8 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Then make the separate notes for classification of drugs and the schedules of the drug. Generally 3 to 4 questions on herbal drugs are asked every year to go through the chapter of herbal and indigenous drug. कि जो एक सेपरेट नोट्स बनाइए स्पेशली PHARMACOGNOSY के ऊपर एज वेल एज कि जो शेड्यूल्स होते हैं ड्रग्स के उसके रिलेटेड के कौन से ड्रग्स कौन से शेड्यूल में है, as well as bio pharmaceutical classification system के तौर पे कौन से ड्रग्स कौन से क्लासेस में है, तो उसके एक अलग से सेपरेट नोट्स बनाइए। The frequency of numerical problems is increasing in GPAT every year, so individual must attempt this problem for scoring the good marks. कि न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं अब एग्जाम्स के अंदर, दो या तीन ऐसे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस होते हैं, तो अगर आपने इस टाइप के क्वेश्चंस के प्रैक्टिस होगी तो इजी रहेगा। लाइक बायो PHARMACEUTICS के से पूछे जाते हैं ऐसे numericals, depression in freezing point में से एलिगेशन मेथड है, dose calculation basis on body weight and age, तो वो आपको ज़रूर से करना चाहिए। Then solve the GPAT test series day by day, it will help you in evaluate yourself regarding the various topic and your preparation. तो जो GPAT TEST SERIES की जो PHARMAROCKS की ऐप ऊपर भी आपको मिल जाएगी, कि जो टॉपिक वाइज TEST SERIES रहती है वो भी आप डे टू डे सॉल्व करोगे तो उससे भी आपका काफ़ी फ़ायदा होगा कि जहाँ पे आप प्रॉपर MCQ का सॉल्यूशन एंड एक्सप्लेनेशन भी पढ़ते हैं। तो all the best for the examination. You can must comment your queries, we will must solve your queries and आप टॉपिक भी सजेस्ट कर सकते हैं जिससे हम आपके लिए इस टाइप के इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेक्चर्स बनाते रहिए। Subscribe the channel and press on the bell icon. Use the PHARMAROCKS, access study material, test series and the video lecture for the GPAT, NIPER DI and PHARMACIST exam.